हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of voices and guilt. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स कहीं बहुत ग्रेट एनर्जीज़ की बात नहीं करते हैं, इनफैक्ट किसी लेवल पे किसी तरीके के मसले और इश्यूज़ रहने की बात करते हैं। थ्री ऑफ वॉइसेस का कार्ड हर्ट एनर्जीज़ की बात करता है, डिसअपॉइंटमेंट की बात करता है, किसी तरीके की चीटिंग की बात करता है। और गिल्ट के कार्ड को जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेंटल टेंशन, मेंटल स्ट्रेस की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और Aquarius, इन चीज़ों को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, क्योंकि देखिए टैरो गाइडेंस के लिए होता है। इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप किसी लेवल पे चीज़ों को बेटर कर सकते हैं। और वैसे भी ये वीकली रीडिंग है, वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले या फिर बहुत बड़े इश्यूज़ नहीं होते हैं। और स्पेसिफिकली थ्री ऑफ वॉइसेस के कार्ड को देखें तो फिर से मैं कहूँगी कि किसी चीज़ को लेकर एक तकलीफ़, एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, डिफरेंट you know again मैं कहूँगी कि मसले हो सकते हैं जिनको लेकर आप परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी इंसान पे आपको बहुत ट्रस्ट था, बहुत आपकी एक्सपेक्टेशंस थी और कहीं उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स आपको इस वीक नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आप चाहते थे उतना प्रॉफिट आपको नहीं मिला। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी तरीके का नुकसान आपको हो रहा है। और देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिनकी वजह से एक परेशानी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इन्हीं चीज़ों को आप बहुत ही ज़्यादा अपने मन में सोच रहे हैं। और वैसे भी Aquarius, जब भी, भी कोई चीज़ हमारे हिसाब से नहीं होती है या फिर हम फेल होते हैं, कहीं हमारे मन में सबसे पहला थॉट आता है काश मैंने ऐसा ना किया होता तो आउटकम बेटर होता, मैंने वैसा ना किया होता तो चीज़ें बेहतर होती।
और इन चीज़ों पे जब हम बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं तो एक नेगेटिव ऊर्जा हम अपनी लाइफ में लेकर आते हैं, जिसकी वजह से इन्हीं चीज़ों में हम बहुत डीप चले जाते हैं। और देखिए इसी को ही गिल्ट भी कहते हैं, जहाँ पे अपनी किसी गलती को लेकर हम अपने आप को पनिश करते हैं। और Aquarius, अगर मैं आपको पूछूं कि मुझे एक इंसान बताएं जिसने कभी भी ज़िंदगी में कोई गलती नहीं करी, तो यकीन मानिए आप मुझे नहीं बता पाएंगे, क्योंकि कहते भी हैं टू अर is human, इंसान है तो गलती तो होगी ही होगी। और देखिए मुझे ऐसा लगता है कि गलती करना बुरी बात नहीं है, क्योंकि फिर से देखिए ह्यूमन बीइंग्स तो गलती करेंगे ही करेंगे, लेकिन जब हम उस गलती को पकड़ के बैठ जाते हैं तब कहीं बहुत हम परेशान होते हैं, या फिर वो एक बड़ी गलती होती है। गिरना गलत बात नहीं होती है, गिर के बैठ जाना, गिव अप करना मेरे हिसाब से बहुत गलत होता है। तो देखिए इस चीज़ की चेकिंग आप ज़रूर करें। इन नटशेल जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं, उनको लेकर आप गिल्ट एनर्जीज़ में ना आएँ, उन पे बहुत ज़्यादा फोकस ना करें। कैसे आप इन चीज़ों से बाहर अपने आप को निकाल सकते हैं, क्या इन चीज़ों का सल्यूशन है, आप उस पर फोकस करेंगे तो देखिए कोई ना कोई हल आपको ज़रूर मिलेगा और आप अपनी लाइफ को भी बेटर कर पाएंगे, इस मसले को भी कहीं आप सॉर्ट आउट कर पाएंगे। एंड पर्सनल लाइफ के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the world, cosmos and completion. तो देखिए ये दोनों ही एक ही कार्ड्स हैं डिफरेंट डेक से, और दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी बात करते हैं। दोनों ही कार्ड्स अगेन मैं कहूँगी एंडिंग और बिगनिंग की बात करते हैं, क्योंकि ये वर्ल्ड का कार्ड है तो आउट ऑफ the country किसी एक्टिविटी, किसी कनेक्शन या फिर किसी भी चीज़ के होने की बात करता है। और सरफेस लेवल के लिए देखिए the world का कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज़, छोटे मोटे मसले आपके पर्सनल फ्रंट में रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि हो सकता है कि आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आपके प्रोग्राम डिले हो रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई फॉरेन कनेक्शन है जिसकी वजह से एक इशू आप महसूस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी you know life के फेज़ को एंड करके आप एक नई बिगनिंग लाना चाह रहे हैं, नहीं ला पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि इस एंडिंग को आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, इस बिगनिंग को आप welcome नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ चीज़ों को आप फाइनलाइज करना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर एक क्लोजर आप चाह रहे हैं और कहीं you know again आप फाइनलाइज नहीं कर पा रहे हैं, आपको एक क्लोजर नहीं मिल रहा है। तो देखिए फिर से जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, ओवरऑल ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि एंडिंग और बिगनिंग को लेकर छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं। फॉरेन कंट्री से रिलेटेड किसी चीज़ को लेकर अगेन कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए पीस का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड कहता है कि जो भी इस वीक हो रहा है, इनफैक्ट देखिए हमने प्रोफेशनल फ्रंट में देखा आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर एक टेंशन महसूस कर रहे हैं, तो आपने कैसे एक पीस ऑफ माइंड अपने लिए लेकर आए उस पर फोकस करना है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए जब हमारा किसी से आर्ग्यूमेंट होता है और एट टाइम्स इतना ज़्यादा हम फोकस करते हैं कि हमें ये आर्ग्यूमेंट जीतना है और ये बहुत सटल लेवल पे होता है, तो एंड ऑफ the day हम वो आर्ग्यूमेंट तो जीत जाते हैं, लेकिन इन the process बहुत एक you know अपने मन के सुकून को ख़राब कर देते हैं, कहीं मेंटली हम परेशान हो जाते हैं। और यहाँ पे ये कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन है आपने जीतने पे फोकस नहीं करना है, आपने पीस मेंटेन करने पे फोकस करना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।